असलाम अलेकुम दोस्तों आज की इस वीडियो में हम फस्ट एर फिजेक्स चेप्टर नमबर टू सिंग टेक्स बुक बोड के एक चेप्टर को स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसका नाम है स्केलर एंड वेक्टर तो सबसे पहले आईए हम पढ़ते हैं कि स्केलर क्या होता है दोस फिजिकल कॉंटिटीज विच रिक्वाइड मेग्निट्यूड विद प्रॉपर यूनिट बट डू नोट रिक्वाइड डियरेक्शन आर नौन एस स्केलर एसी फिजिकल कॉंटिटीज जिनको ना हो उन्हें हम कहते हैं स्केलर जैसे कि मास की अगर हम बात करते हैं एक्सामपल में हमने यहां रिप्रेजन किया मास एक अबजेक्ट है जिसका मास है फिफ्टी अगर हम सिर्फ कहते हैं फिफ्टी फिफ्टी रिप्रेजन कर रहा है इसके मैगनिट्यूड को जब तक हम नहीं लगाएंगे, हम उस मास को properly explain नहीं कर सकेंगे सिर्फ 50 से हम उसको explain नहीं कर सकते कि 50 किलो ग्राम है, 50 टन है 50 ग्राम है, मिली ग्राम है बहुत सारे यूनिट यहां possible है तो याद रहे कि सकेलर को explain करने के लिए magnitude के साथ-साथ एक proper unit का होना भी जरूरी है जैसे अगर मैं कहता हूँ 50 तो मैं explain नहीं कर सकता कि मास की quantity कितनी है लेकिन अगर मैं कहता हूँ 50 किलो ग्राम तो मैं इसको explain कर सकता हूँ कि 50 किलो ग्राम एक quantity of mass को मैं यहां represent कर रहा हूँ लेकिन mass को explain करने के लिए हमें direction की जरुवत नहीं है क्योंकि mass जै वो क्या है scalar quantity है लेहाज़ा 50 किलो ग्राम कह देना काफी है इस quantity को explain करने के लिए direction की जरुवत नहीं है तो scalar हमारे पास वो तमाम quantities होती है जिनको explain करने के लिए हमें magnitude की जरुवत होती है और magnitude के साथ साथ एक proper unit का होना जरुवत है अलबता उनको explain करने के लिए उनको define करने के लिए direction की जरुवत नहीं होती तो इसे तमाम quantities जिनको explain करने के लिए magnitude और proper unit की जरुवत हो और उनको explain करने के लिए direction की जरुवत नहों वो तमाम quantities कहलाती है स्केलर, अब स्केलर की यहां हमने एक्जामपल मेंशन की है मास, स्पीड, डिस्टेंस, टाइम, एक्जेक्टरा यह तमाम कॉंटिटीज जो हैं, वो स्केलर कॉंटिटीज कहलाती है वेक्टर, दोस फिजिकल कॉंटिटीज विच रिक्वार्ड magnitude with proper unit as well as direction are known as vectors ऐसे फिजिकल कॉंटिटीज जिनको explain करने के लिए हमें magnitude की जर्वत हो, proper unit के साथ और साथ इसाथ एक तीसरी चीज जो यहां शामिल होगी, वो है direction direction की भी जर्वत हो, वो quantity कहलाती है vector मिसाल के तोर पर अगर हम बात करते हैं, force के तो force को explain करने के लिए हमें magnitude की भी जर्वत है, proper unit की भी जर्वत है और direction की भी जर्वत है, for example अगर मैं कहता हूँ 50 force जो अप्लाई हो रही वो 50, तो यह एक incomplete बात होगी हमें यहां समें proper unit की जर्वत होगी, तो मैंने यहां बात मुकमल की 50 newton की force जो है, वो अप्लाई हो रही है, तो फिर भी बात incomplete है सवाल यहां यह पेदा होगा, कि 50 newton की force किस direction में अप्लाई हो रही है क्योंकि force जो है, वो vector quantity और vector quantity में magnitude के साथ साथ proper unit की जर्वत भी होती है, और साथ इसाथ जो है, वो direction की जर्वत भी है तो याद रहे कि vector वो तमाम quantity है, जिनको explain करने के लिए magnitude, proper unit और साथ इसाथ direction की जर्वत होगी तो अगर मैं force को explain करना चाहूं, define करना चाहूं, तो 50 newton की force को define करने के लिए मुझे direction भी बतानी होगी कि 50 newton की force जो है, वो x-axis में apply हो रही है, 50 newton की force जो है, वो y-axis में apply हो रही है, जब तक मैं direction नहीं बताता हूं, तब तक मैं vector को properly define नहीं कर सकता तो हमारे बस vector की जो example है, वो velocity, force, acceleration, displacement, momentum, etc. ये तमाम वो quantity हैं, जो vectors कहलाती है vector को represent करने के लिए हमें कोई भी alphabet कर समाल करना होता है, और साथ इसके ओपर arrow हम लगा देते हैं, arrow indicate कर रहा होता है कि ये एक vector quantity है, लेकिन कभी कबार कुछ मकामात पर हम vector की direction को show नहीं कर रहे होते हैं, हम सिर्फ इसके magnitude को discuss कर रहे होते हैं, during the calculation, तो हमें उस condition में simple alphabet अलफाबेट इस्तमाल करना है, जिससे अगर मैं force को यह है, वो symbol यहाँ F लिक रहा हूँ, उसके साथ arrow लिक रहा हूँ, उसका मतलब में, यहाँ force के साथ साथ उसकी direction को भी show कर रहा हूँ, लेकिन अगर मैं इसी force को सिर्फ अगर F लिक रहा हूँ, तो इसका मतलब मैं magnitude को यहाँ डिसकस कर रहा हूँ, force की direction को डिसकस नहीं कर रहा हूँ, तो याद रहे कि vector को represent करने का तरीका है, कि alphabet के साथ उपर arrow का इस्तमाल किया जाए, और इसके magnitude को अगर डिसकस करना है, तो simple alphabet का इस्तमाल किया जाए, arrow ना लगाया जाए, अगर आपको हमारी वीडियो सम notification आपको receive होंगी, याद रहे, lecture number two में हम इसी vector scalar के chapter को हम continue करने जा रहे हैं, जिसमें हम unit vector को explain करने जाएंगे, तो उसको मिस मत कीजिएगा, thank you very much, allah hafiz.